दोस्तों, हमें वही काम करना चाहिए जिसमें हमारा मन लगे, जिसमें हमारी रुचि हो, जिसमें हमारा इंटरेस्ट हो। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Welcome to MAHESH ACADEMY YouTube channel. यहाँ पर KVS exam के बाद अभी हम आपका इंटरव्यू की पूरी तैयारी यहाँ पर यूट्यूब पर अपने करवा रहे हैं। KVS DEMO AND INTERVIEW नाम की प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक करिएगा और इन तरीके की पीडीएफ फाइल्स और क्वेश्चंस के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल MAHESH ACADEMY से ज़रूर जुड़िए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी। एक सवाल कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है, हर एक इंटरव्यू में ये क्वेश्चन कॉमन है। जब भी हम बात करेंगे, चाहे अब चूंकि यहाँ पर मैंने प्राइमरी शिक्षक शिक्षिका लिख दिया है, यहाँ पर प्राइमरी की जगह आपका जब आप टीजीटी या पीजीटी की बात करते हैं तो वहाँ पर सिंपल सा होता है कि आप टीचर क्यों बनना चाहते हैं, आप शिक्षक या शिक्षिका क्यों बनना चाहते हैं, और ऐसे में टीजीटी के ही क्यों या फिर पीजीटी के क्यों, कुछ इस तरीके से सवाल। लेकिन यहाँ पर जो टीजीटी पीजीटी वाले हैं वो अपने तरीके से ले सकते हैं, हम प्राइमरी के लिए बात करेंगे। दोस्त, सबसे बड़ी चीज़ होती है आपका रुचि होना। यहाँ पर जब हम बात करते हैं कि आप इन क्वेश्चंस का या इन तरीके के सवालों का कैसे जवाब देंगे, आपने बीएससी किया, बीएससी या बीटेक किया, उसके बाद आप प्राइमरी में टीचिंग के लिए क्यों आना चाहते हैं, तो जब हम बात करते हैं सबसे पहली चीज़ को लेकर के कि आपका इंटरेस्ट, कि मुझे रुचि है पढ़ाने में, फिर उनका ये सवाल होगा कि रुचि है तो ऐसे में क्यों रुचि है और ये रुचि अभी क्यों जागी, जब आप बीटेक कर लिए उसके बाद फिर रुचि आपकी जागी। तो मैं आपको बता दूं, देखिए मोटिवेशन भी दो तरीके का होता है, एक इंट्रिंसिक मोटिवेशन, एक एक्सट्रिंसिक मोटिवेशन। तो आप वहाँ पर ये चीज़, ये पॉइंट रख सकते हो कि सर मैम, जब हम बात करते हैं हमारे जो टीचर रहे हैं इस ड्यूरेशन में ये ये उनको जब मैंने देखा या उनकी बातों को मैंने देखा, उनसे मैंने सीखा कि किस तरीके से अगर हम किसी एक बिल्डिंग को लेकर के बात करें, उसकी नींव को अगर हम मजबूत कर रहे हैं तो पूरी की पूरी बिल्डिंग जो है वो एक शानदार बनने वाली है, शानदार बिल्डिंग बनने वाली है। तो हमने सोचा क्यों ना यहाँ पर जब हमें आगे जाना ही है, चीज़ें हैं, और धीरे-धीरे हमारी जो रुचि, जो हमारा जो इंटरेस्ट था वो उनकी बातों से, खुद से कहीं ना कहीं हम, हमारा झुकाव जो है वो इस फील्ड की तरफ हुआ या प्राइमरी में के बच्चों की तरफ हुआ, और हम यहाँ पर फिर जो है ये ये कोर्स करके और फिर इस फील्ड में आ गए। तो सबसे बड़ी चीज़ है रुचि को लेकर के। यहाँ पर भी आप बीटेक या बीएससी की बात है तो इन चीज़ों को आप इंक्लूड कर सकते हो। जैसे जब मुझसे पूछा गया, जब पीजीटी कंप्यूटर साइंस का तो कोई इशू नहीं था, लेकिन जब पीआरटी के लिए मैं गया तो उसमें सवाल यही था कि आप ये कोर्स करके और यहाँ पर क्यों। और ऐसे में आप बीटेक और सारी चीज़ें किए हुए हैं तो आपसे क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि आप कंप्यूटर में जो चीज़ें हैं, मतलब कंप्यूटर में खासकर जब पीजीटी कंप्यूटर साइंस के सवाल आपसे पीआरटी में पूछे जा सकते हैं, चूँकि मुझसे पूछा गया था इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। नॉर्मल है तो कोई समस्या नहीं है। आप ये बताइए कि यहाँ पर जो है हमारे, हमारा इंटरेस्ट था छोटे बच्चों को पढ़ाने को लेकर के। यहाँ पर कुछ और बातें हैं जो मैंने इंग्लिश में लिख रखी हैं, ये मैं टेलीग्राम चैनल MAHESH ACADEMY पर भेज दूंगा।
तो I want to become a teacher so that I can make a real difference in children's lives. मैं एक रियल डिफरेंस जो है वो पैदा कर सकूं, मतलब कहने का ये है कि उनके जीवन में वास्तविक अंतर ला सकूं। हिंदी में भी वो चीज़ मैंने मेंशन कर दी है। इसमें कहा I take the task of developing young people into kind, thoughtful and contributing adults very seriously. ये सारे ऐसे टर्म्स हैं जो आपके आंसर को बहुत ही बहुत ही वो इम्पैक्ट डालेंगे वो आपके आंसर किस पर, जब हम इंटरव्यूअर की बात करते हैं। तो इन सब चीज़ों को, इन टर्म्स को अपने आंसर में ज़रूर इंक्लूड करिए, ठीक है। इसीलिए मैं जब जब क्वेश्चंस को लेकर के आऊँगा, जो भी चीज़ें मैं बताऊँगा, मैं टेलीग्राम चैनल पर वो आपको भेजता चलूँगा। Okay, I have always been a grateful to my teachers and the educational system for making me the person that I am today. ठीक है, तो यहाँ पर हिंदी में भी मैंने बताया हुआ है कि यहाँ पर विचारशील, दयालु और सारी चीज़ें। फिर कहते हैं कि मैं हमेशा अपने शिक्षकों, शैक्षिक प्रणाली का बहुत आभारी रहा हूँ, मुझे वह व्यक्ति बनाने के लिए जो मैं आज मैं हूँ। और यही काम मैं किसके साथ करना चाहता हूँ, मैं उन बच्चों के साथ में करना चाहता हूँ, चूँकि शुरुआत वहीं से होती है। ठीक है, ये बात याद रखिएगा। I only hope that I can make the same kind of positive impact on the minds and hearts of my students. वही चीज़ मैं क्या करना चाहता हूँ, दिलो दिमाग पर उसी तरीके से सकारात्मक प्रभाव डाल सकूँ। आप केवल इतने टर्म बोलोगे जो अभी मैंने लिखा है ये इंग्लिश और हिंदी में, जो भी इंग्लिश हिंदी है दोनों में ही आपका इंटरव्यू हो सकता है, वो किसी में भी आपसे पूछ सकते हैं, दोनों के लिए रेडी रहिएगा। तो दोनों ही चीज़ें अगर आप केवल इतना बोल देते हैं तो ये बहुत ही सही रहेगा। कुछ आपके टेक्निकल टर्म्स को मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया हुआ है, वो सारी चीज़ें। तो दोस्तों ये था जब हम बात करते हैं। अच्छा, कुछ और बातें भी आप इसमें इंक्लूड कर सकते हो कि हमारा भारतीय संविधान भी ये बात कहता है, है ना, फ्री कंपलसरी एजुकेशन छोटे बच्चों को पढ़ाने को लेकर के, शुरुआत से लेकर के एक सिविलाइज्ड पीपल बनाने की बात होती है। तो कहाँ से बनेंगे, कहीं ना कहीं घर परिवार तो साथ दे रहा है इनफॉर्मल एजुकेशन वाले, उसमें फॉर्मल में हम उनकी सहायता करेंगे। ये जो फॉर्मल इनफॉर्मल है, इन सब टर्म्स का यूज़ होना चाहिए आपके आंसर में, ठीक है। ये सबसे मस्त तरीके से जो है इम्पैक्ट डालेगा जब हम बात करते हैं आपके जो भी एग्जामिनर इंटरव्यूअर है वहाँ पे। तो ये था आपका आंसर। यहाँ पर कमेंट सेक्शन में आप अपने विचारों को, मतलब अगर आपसे ये सवाल पूछा जा रहा है तो किन चीज़ों को आप मेंशन कर सकते हो, आपके दिमाग में क्या कुछ चल रहा था, एक दो लाइन ज़रूर लिखेगा। सीरियस हो जाओ पूरी तरीके से, यहाँ पर सीरियसली इंटरव्यू की तैयारी, सीरियस हो जाओ मतलब पढ़ाई को लेकर के हो जाओ, इंटरव्यू की पूरी तरीके से तैयारी जो है वो शुरू कर दीजिए। कोई और सवाल है तो कमेंट सेक्शन में आप हमारे लिए ज़रूर मेंशन करिएगा। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। एक और वीडियो में जल्द ही मिलेंगे।